वेरी गुड आफ्टरनून दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार मेरे यूट्यूब चैनल Paresh Jain में स्वागत है। आज के moto vlog के लिए मैं निकला हूं अपने घर चिंचपोकली से सीधा माथेरान के लिए, जो कि करीब करीब इस वक्त मेरे मोबाइल में बता रहा है दो घंटे और चौवालीस मिनट का रास्ता है और बानवे किलोमीटर्स है। दोस्तों बता दूं कि इस वक्त दोपहर के बजे है ढाई और इस वक्त बहुत ही ज़बरदस्त गर्मी है। वैसे बता दूं कि आज की इस राइड के ऊपर मेरे साथ में डॉक्टर जयेश, जो कि मेरा बहुत ही खास दोस्त है, और मेरा दूसरा खास दोस्त है भरत। हर बार के moto vlog में वो मेरे साथ में होता है। तो हम तीनों जो है माथेरान के लिए जा रहे हैं और इस वक्त टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि जयेश को सुबह मॉर्निंग को एक सर्जरी करनी थी, उस चक्कर में वो सुबह अर्ली मॉर्निंग नहीं आ पाए और हम साथ में नहीं निकल पाए। तो हमने भी सोचा कि साथ में ही चलेंगे, लेकिन भले ही दो ढाई बजे तीन बजे, लेकिन जाएंगे साथ में। तो यही एक वजह है कि हम लोग आज देर से निकल रहे हैं। आगे जो बाइक चला रहा है वो है डॉक्टर जयेश, जिसके पास है Royal Enfield Interceptor six fifty. बहुत ही खूबसूरत बाइक है। हालांकि मैंने कभी हाईवे के ऊपर इसे ट्राई नहीं की है, लेकिन ज़रूर इस बार मैं इंटरसेप्टर भी चलाऊंगा। और भरत के पास जो बाइक है वो मिट्योर है, वो भी रॉयल एनफील्ड की है। काफ़ी सारे लोग हिंदुस्तान में जो है डाई हार्ड रॉयल एनफील्ड के शौकीन हैं। रॉयल एनफील्ड मतलब इंडिया में, हिंदुस्तान में एक लेगेसी मानी जाती है, एक बहुत ही बड़ा प्राउड फील किया जाता है रॉयल एनफील्ड के साथ में। हालांकि मेरी भी एक एक ख्वाहिश है कि मैं भी अपने पास एक रॉयल एनफील्ड रखूं, लेकिन इस वक्त जो है मैं हूं K T M three ninety adventure पे, जो कि हाईवे के ऊपर मेरी बहुत ही सबसे पसंदीदा बाइक है। तो इस बार तीनों बाइकों का मज़ा लिया जाएगा, इंटरसेप्टर सिक्स फिफ्टी, मिट्योर और K T M three ninety. ज़बरदस्त गर्मी और इस गर्मी के माहौल में जो मैंने बेवकूफ़ी की है वो ये है कि मैंने ब्लैक कलर का जीन्स पहना है। कभी भी गर्मी के टाइम में अगर आप बाइक राइड करते हो तो ब्लैक कलर को अवॉइड करो यार, नहीं तो बाइक राइड करने में बहुत दिक्कत हो जाती है, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है। एक तो ब्लैक कलर का जीन्स, ऊपर से इतना हैवी जैकेट और साथ में इतनी कड़ाके की गर्मी, बैंड बज जाती है। और वाशी ब्रिज के ऊपर ट्रैफिक की हालत देखी है, यही तकलीफ़ होती है देर से निकलने में। सुबह आज एक्चुअली पाँच बजे निकलने का प्लान था, लेकिन डॉक्टर जयेश के सर्जरी के चलते हमने आज ये प्लान डिले किया है। बताता हूँ मैं दो दिन पहले की, जब भी कभी मैं बाइक राइड पे जाता हूँ और मैं अपनी वाइफ से कहता हूँ कि यार मैं दो दिन के बाद या तीन दिन के बाद बाइक राइड प्लान कर रहा हूँ, तो उसका मुंह जो है वो पूरी तरह से उतर जाता है और मुझसे कहती कि यार प्लीज़ कैंसिल कर दे यार, मत बाइक राइड कर, एक्सीडेंट हो सकता है ये वो। तो मैंने कहा उसे यार टेंशन मत ले, अब मेरे साथ इस बार जो है डॉक्टर जयेश भी है। और जैसे ही मैंने कहा मेरे साथ डॉक्टर जयेश है, तो उसने बड़े हंसी खुशी मुझे कहा हाँ तो तो फिर ठीक है, तुम जा सकते हो बाइक राइड पे। तो मैंने कहा भाई इसका मतलब पहले से तेरा दिमाग सेट है कि एक्सीडेंट होने वाला है और जयेश मुझे बचा लेगा। <laughs> तो ये ऐसा होता है, लेडीज़ का दिमाग आ, बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव होती है, आ, बहुत ही टेंशन भी होता है उन्हें। बाइक राइड पे हम जा, जा, जब जाते हैं और होता भी है क्योंकि टू व्हीलर है, टू व्हीलर पे कहीं ना कहीं कभी ना कभी किसी ना किसी वजह से आपकी गलती हो या दूसरे की गलती हो, गिरने के चांस तो होते ही है भाई। तो मैं आपसे एक बात ये कहूँगा दोस्तों कि यार जब कभी भी बाइक राइड करो ना तो सोलो राइड मत करो यार, कभी भी ग्रुप में जाओ। आ, मैं आपको बताऊं, ये दो दिन पहले की बात बता रहा हूँ, हम लोग गोवा प्लान कर रहे थे पाँच छः जन मिलके, और जिसमें से एक दोस्त है मेरा किरण, जिसने मुझसे कहा कि परेश यार गोवा जाते हैं और एक दिन में जाके शाम को फिर से रिटर्न आ जाते हैं, मतलब बाईस घंटे के राइड। मैंने कहा नहीं बॉस, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि तीन महीनों बाद में तो मैं बाइक राइड पे फिर से आया हूँ। मेरे बैग की बहुत बड़ी सी बैंड बज गई थी, तो तीन महीने मैंने कोई बाइक राइड नहीं की, और मैंने कहा एक साथ में गोवा के लिए राइड इतनी लंबी और वो भी एक दिन में वापस, तो मैंने मना कर दिया। और मैंने उसे भी मना किया था कि इतनी लंबी राइड एक साथ में मत कर, क्योंकि it is very dangerous यार। तो नहीं पर ठीक है, उसने मना कि उसने कहा कि नहीं मैं जाऊँगा, तो वो गया। और नसीब इतने ख़राब कि कल पूना से आगे थोड़ा सतारा गया और वहाँ पे उसका एक्सीडेंट हो गया और वो अकेला था। दोस्तों नसीब इतने अच्छे थे कि लोगों ने उसकी मदद की। उसे वहीं पे पूना में अपने एक दोस्त है, हमारा एक कॉमन फ्रेंड है जो इंडिया बाइक वीक में हमारे साथ में था, तेजस। तेजस को कॉल किया, तेजस तुरंत ही वहाँ गाड़ी लेके पहुँचा, उसे हॉस्पिटल लेके गया, उसका एक्सरे निकाला, उसके राइट पैर में नीचे नीचे फ्रैक्चर आया है, बाइक की पूरी बैंड बज चुकी है दोस्तों। और तेजस की बहुत ही अच्छी बात मैं कहूँगा इस वक्त दोस्तों कि तेजस जो है उसे वहाँ से पुणे से मुंबई उसे घर तक छोड़ने के लिए आया। जबकि किरण ने कहा कि भाई तुम मुझे कार में बिठा दे, टैक्सी में बिठा दे, मैं अपने आप चला जाऊँगा, तब भी उसने कहा नहीं, इस कंडीशन पे मैं तुम्हें अकेले नहीं छोड़ूंगा। तेजस, मैंने और किरण ने दो तीन बार ही एक साथ में राइड की है, लेकिन उसके बावजूद भी इसे कहते हैं बाइकरहुड। एक biker दूसरे biker को ऐसे हालात में अकेला छोड़ नहीं सकता, और उसने एक biker होने का पूरा फ़र्ज़, इंसानियत होने का एक पूरा फ़र्ज़ अदा किया और उसे घर तक छोड़ा और फिर वापस पुणे गया। मैं सच कहूँ दोस्तों, ऐसे बाइकर्स को, ऐसे दोस्तों को तहे दिल से बहुत सलाम करता हूँ। और साथ ही इस वीडियो के माध्यम से ये कहता हूँ सभी दोस्तों से, सभी biker से कि कभी भी सोलो राइड मत करो यार, हो सके उतना ट्राई करो कि ग्रुप राइड करो, ताकि आपके सेफ्टी के पैरामीटर्स जो है और बढ़ जाते हैं। और मेरी बात तो अलग है कि मैं तो राइड में डॉक्टर को ही साथ में लेके चलता हूँ, तो वैसे तो आपके नसीब हो ना हो मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे नसीब बहुत बुलंद है, क्योंकि जब कभी जहाँ कहीं भी मैं जाता हूँ घूमने फिरने के लिए भी, तब भी ये मेरे ग्रुप में तो ये मेरे साथ में रहता है, तो I am very much safe than all other people. तो मैकडी पे पहुँच चुके हैं और ये जो है भरत और जयेश दोनों यहीं पे खड़े हैं, मेरे से पहले पहुँच चुके हैं। सो ये हमारा आज का पहला ब्रेक। खतरनाक ट्रैफिक पे बहुत ही अच्छा एक टी ब्रेक हो गया है। अब चाय पी के जो है सीधे हम आगे बढ़ेंगे। अभी भी यहाँ से करीब करीब रास्ता जो है मुझे बता रहे एक घंटे और बयालीस मिनट्स का। तो अब ज़्यादा लेट ना करते हुए सीधे यहाँ से बढ़ेंगे आगे माथेरान के लिए।
ये जो रास्ता है, डॉक्टर जयेश ने कहा कि ये रास्ता उससे भी बहुत ही खूबसूरत है और रास्ता बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो आप देख भी सकते हो कितना खूबसूरत नज़ारा है। जब मैं लोनावाला से अक्सर रिटर्न आता हूँ तो मैं इस रास्ते से आता हूँ और ये बाईपास रास्ता है। तो हम जो है दोनों यहाँ से जा रहे हैं और भरत वहाँ से गया है और हम तीनों जो है अगला जो हमारा मीटिंग स्पॉट है वो है एन डी स्टूडियो, वहाँ पे हम तीनों मिलेंगे और फिर वहाँ से हम साथ में चलेंगे। तो ग्रुप राइड में ये एक फ़ायदा होता है कि कहीं पर भी कोई तकलीफ़ हो तो हमेशा एक दूसरे के साथ कोई ना कोई होता है। स्टैचू बने हुए देखिए आप, ये देख के मालूम तो नहीं पड़ता किसका कौन सा चेहरा है, लेकिन यहाँ पे ये अमिताभ दिख रहा है, ये अमिताभ बच्चन साहब, ये है आमिर खान, सलमान खान और काफ़ी खूबसूरत है ये स्टूडियो। यहाँ पे हाईवे पे भरत ने कहा कि यहाँ के वड़ा पाव बहुत अच्छे आते हैं, तो भरत को ये सारी जगहों के बारे में ज़्यादा पता होता है कि कहाँ पे क्या खाने का अच्छा मिलता है, और उसी ने मुझे बताया कि लास्ट टाइम इसने यहाँ पे वड़ा पाव खाए थे। तो एक ब्रेक बनता है दोस्तों वड़ा पाव के लिए, तो फिर से बाइक को एक बार रोक रहा हूँ यहाँ पे और एक छोटा सा वड़ा पाव ब्रेक। एक वड़ा पाव खाया, नींबू शरबत पिया और कलिंगर वाटरमेलन। खतरनाक है पूरा रास्ता, घाट है ये और बहुत ही स्टिफ घाट है, बहुत ही घुमावदार घाट है ये। तो बहुत ही संभल के, सोच समझ के, आराम से, शांति से बाइक चलानी है यहाँ पे। अक्सर कई लोग जो मुंबई से कार लेके भी यहाँ आते हैं और उन्हें लगता है कि मैं कार यहाँ पे ड्राइव नहीं कर पाऊँगा, तो यहीं नीचे कुछ ड्राइवर्स भी खड़े रहते हैं। तो आप समझ लीजिए कि आपके लिए यहाँ पे कार चलानी और बाइक चलानी कितनी मुश्किल है। तो जब भी ऐसे घुमावदार रास्ता आपको मिले, घाट मिले, तो सबसे पहली बात, सबसे पहला नियम ये है कि स्पीड कंट्रोल बहुत ज़रूरी है। किसी भी प्रकार की कोई घाई नहीं करनी है आपको और बहुत ही शांति से स्पीड कंट्रोल करके आपको अपने टू टू व्हीलर्स या फोर व्हीलर्स को ऐसे रास्तों पे चलाने हैं और बहुत ही शांति से, क्योंकि आप यहाँ पे bike ride के लिए आए हो, आप ना कि स्पीड राइड के लिए आए हो। और bike ride का रियल मज़ा जो है वो आसपास के खूबसूरत नज़ारों में है, आसपास की ब्यूटी को देखने में है, हवा को, मौसम को, क्लाइमेट को फील करने में है। तो बस उसी बात का आप ध्यान रखिए अक्सर हर bike ride पे। हम यहाँ पे माथेरान के पार्किंग लॉट में आ चुके हैं और यहीं पे मैं बाइक पार्क करके यहाँ से आठ नौ किलोमीटर ऊपर पहाड़ पे चल के जाना है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है, या तो आप ट्रेन से जा सकते हो या फिर आपको यहाँ पे चढ़ के जाना पड़ेगा। तो देखेंगे हमें जो ऑप्शन अच्छा लगेगा वो ऑप्शन को हम इस्तेमाल करेंगे। और मेरा मूड जो है हमेशा की तरह ये है कि मैं चल के जाना चाहूँगा ताकि बहुत अच्छे से एडवेंचर को महसूस कर सकूँ। तो we will park our bike here for tonight and will go upstair upside by walk, by climbing. So here we go.
So guys finally we have reached to Matheran. मैं भी करीब करीब अठारह बीस साल के बाद मैं माथेरान को देख रहा हूँ। बहुत ही खूबसूरत सा माहौल है इस वक्त यहाँ पे। क्लाइमेट जो है पूरा चेंज हो चुका है। मुंबई से जब निकले तो बहुत ही कड़ाके की गर्मी थी और इतनी गर्मी थी कि उसे बाइक राइड करना बहुत डिफिकल्ट था। लेकिन लास्टली जयेश ने, पीछे जो चल रहा है जयेश, जयेश ने, मैंने और भरत ने बहुत ही मुश्किलों का सामना करके इस एक्सट्रीम क्लाइमेट में bike ride किया है। सो, भरत, कितनी मजा आया आज बाइक राइड में?
भाई तो मजा नहीं, रियली मजा आ गया, एकदम न्यू एक्सपीरियंस मिला, एकदम अलग।
आज वर्स्ट सिचुएशन में बाइक राइड की है। इससे पहले जब हम लोग गए थे वहाँ पे अलीबाग, तो बहुत ही लग्जरी बाइक राइड की थी, बोट में डाल के फिर बोट से उतर के <laughs> बाइक राइड कम और एंजॉय ज़्यादा किया था।
बारिश था उस टाइम।
और आज एक्सट्रीम वेदर में हमने बाइक राइड की है। So Jayesh, how was your experience today?
अरे फैंटास्टिक, इतनी गर्मी, गियर पहन के चलाना, it was a big task but fantastic overall.
हाँ और ये सारा प्रोग्राम जो लेट किया है खाली इस अकेले के चक्कर में लेट किया है। तो लास्टली we have reach. अब जो है यहाँ से सात आठ किलोमीटर चल के ऊपर जाएंगे और आगे का टू एंड हाफ किलोमीटर है, तो बाद में आगे का प्लान करेंगे। तो दोस्तों आज का जो हमारा स्टे है बाइक हेरिटेज में है, तो रूम के अंदर चेकिंग कर चुके हैं और सामने जयेश और भरत है, तो आपको चलो रूम से भी रूबरू कराता हूँ। और भरत और जयेश तो खैर बहुत ही मस्ती के मूड में इस वक्त। बहुत ही खूबसूरत सा रूम है, तो हम तीनों जो है इस वक्त बहुत खुश है। देखिए कैमरा रोटेट करके आपको रूम से एक बार रूबरू कराता हूँ। ये जो रूम है स्वीट रूम है और चार लोगों के लिए बहुत ही सफिशियंट है। दो बेड बाहर, दो जन के लिए अंदर, और चार जन जो है बहुत ही आराम से यहाँ पे स्टे कर सकते हैं। और डील बताता हूँ दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत सी डील मिली है हमें। आठ हज़ार रुपये में शाम का डिनर, फोर बेड, मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट, तो और क्या चाहिए, सब कुछ तो हो गया इसमें। और स्विमिंग पूल के सामने जो है हमारा घर है और घर के पास बालकनी है। और रात को जो यहाँ पे आज म्यूजिकल इवेंट भी है, ऐसा मैंने सुना है, I am not sure about it. अगर कुछ लाइव म्यूजिक या म्यूजिकल इवेंट का प्रोग्राम हो गया तो तो फिर ख़त्म है, ट्रिप का मज़ा आ जाएगा।
अखियां चों हंजू रोड़ दे, अखियां चों हंजू रोड़ दे।
हंसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म मुलाकात हो न हो। अच्छे लगते हैं ये धरती, ये नदियाँ, ये रहना और तुम।
तो दोस्तों इस वक्त सुबह के नौ बज के तीस मिनट हुए हैं और ब्रेकफास्ट का टाइम हो चुका है। वैसे स्केड्यूल टाइम से हम लोग जो है एक घंटा लेट है, साढ़े आठ बजे यहाँ पे ब्रेकफास्ट करके निकलने का प्लान था, आ, लेकिन कल रात को देर तक पार्टी की और आपने वीडियो में देखा ही होगा कि रात को कितनी धमाल चल रही थी। यहाँ पे लाइव सिंगिंग था और करियोके नाइट थी, बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिनर था और डिनर इतना ज़बरदस्त टेस्टी था कि मैं आपसे क्या कहूँ। तो ये होटल भी जो है बहुत ही खूबसूरत है, हेरिटेज प्रॉपर्टी है और सबसे पुरानी प्रॉपर्टी है यहाँ पे। तो मैं चाहूँगा कि आप भी अगली बार जब भी यहाँ पे आते हो तो यहाँ पे ज़रूर स्टे करो। फूड के मामले में ten out of ten. Rooms जो है पुराने हैं लेकिन बहुत ही ब्यूटीफुल है। आ, सामने स्विमिंग पूल के सामने जो फेसिंग के रूम है वो बहुत ही खूबसूरत है और यस रात को बहुत ही अच्छा एंटरटेन आपका हो जाता है। तो आप डेफिनेटली यहाँ पे स्टे कीजिए, you will enjoy. मैं इस वक्त जो है आपको कैमरा रोटेट करके मेरे सामने का व्यू दिखाता हूँ कि रूम किस तरफ से और उसका व्यू कैसा है, ये देखिए। तो अब चलते हैं ब्रेकफास्ट के लिए और उसके बाद सीधा जो है मुंबई के लिए हम निकलेंगे। करीब करीब आधा घंटा वापस यहाँ से हमें नीचे उतरने में लगेगा और वहाँ से जो है बाइक लेके हमें आगे की ओर जाना है। तो दोस्तों अभी जो है यहाँ से चलने का समय हो चुका है, तो हम तीनों जो है बाइक होटल से रवाना हो रहे हैं। लेकिन बाइक होटल में के बारे में मैं आपको एक चीज़ बताऊं, काफ़ी सारे लोग काफ़ी सालों से बाइक होटल में आते होंगे लेकिन उन्हें बाइक होटल के बारे में एक चीज़ पता नहीं है। मैं कैमरा ऊपर लूँगा, आप पढ़िए, नहीं पढ़ोगे तो फिर मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। तो दोस्तों इसमें लिखा ये है कि the bike is Matheran first bungalow, it was build in eighteen fifty four by Hugh Mallet and Englishman who discover and develop Matheran. Eighteen fifty four में सात एकड़ का ये प्लॉट है, ये एटीन फिफ्टी फोर में सात एकड़ का ये प्लॉट है, तब इसे बिल्ड किया गया था।
सात एकड़
मतलब सोचिए कितनी हेरिटेज प्रॉपर्टी है। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे आके पहले स्टे कर चुके हैं लेकिन वो उनको इस स्पेसिफिक चीज़ के बारे में पता नहीं होगा कि वो कहाँ स्टे कर रहे हैं। मेरी ये कोशिश रहती है कि जब कभी मैं किसी जगह पे ट्रैवल करता हूँ तो उसकी हिस्ट्री में जाता हूँ।
फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम मैं माल मैं था
और ये ये जो है यहाँ का सबसे पहला बंगलो है माथेरान का।
जैसा बना वो आज
ये भी दिखाता हूँ कि कौन सा बंगलो है। First bungalow build in Matheran was this one. Matheran में एक बात बहुत अच्छी है जो मैं आपको बता दूं, नीचे से जो ऊपर आते वक्त भी और ऊपर से नीचे जाते वक्त भी यहाँ पे आपको पोर्टर्स जो है मिल जाते हैं। दो सौ ढाई सौ रुपये लेते हैं, आपके सामान को उठा के ऊपर रखते हैं। और अधिकांश जो पोर्टर मैंने यहाँ पे देखे हैं वो यंगस्टर्स है, अठारह बीस बाईस साल के बच्चे हैं जो कि कॉलेज में पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं। और उनके खर्चे को निकालने के लिए वो बेचारे इतनी मेहनत करते हैं। तो मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि इनसे कभी बार्गेनिंग नहीं करता हूँ, बहुत ही मेहनत का काम होता है। और आपसे भी यही कहूँगा कि जब भी कभी आप ऐसी जगहों पे जाओ जहाँ पे यंगस्टर्स मेहनत करते हैं, सामान उठाते हैं और अपने पढ़ाई के लिए ये सब कुछ करते हैं या अपने घर को चलाने के लिए सब कुछ करते हैं, तो उनसे आप बार्गेनिंग मत कीजिए। हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता जब हम घूमने जाते हैं वहाँ पे पचास सौ ज़्यादा भी लग जाए और कम भी लग जाए, कोई मैटर नहीं करता है, लेकिन उनके लिए ये बहुत मैटर करता है। तो please don't bargain with them. तो दोस्तों आज का ये moto vlog Matheran का यहीं पे समाप्त करता हूँ। फिर से हम एक बार पार्किंग लॉट में आ चुके हैं और यहाँ से फिर मुंबई जाने के लिए वही तीन साढ़े तीन घंटे का राइड रहेगा। और प्लस कड़ाके की गर्मी है और उस गर्मी में bike ride करके मुंबई तक पहुँचना भी एक चैलेंज होगा, लेकिन definitely we are going to enjoy, क्योंकि बाइक राइडिंग में बहुत मज़ा आता है हमें। और हमारे साथ में जो कंपनी है इस वक्त डॉक्टर जयेश और भरत, तो काफ़ी लंबे टाइम के बाद में हम लोगों ने राइड की है, तो बहुत धमाल करते हुए फिर से जाने वाले हैं। जाने से पहले मैं जयेश का और भरत का एक छोटा सा उनसे फीडबैक लूंगा कि इस ट्रिप में, इस moto vlog में और इस एडवेंचर राइड में उन्होंने सबसे ज़्यादा क्या एंजॉय किया।
भाई हमसे कोई गलती हुई है क्या? हाँ, हर टाइम राइड तो करवाता करवाता है, वॉकिंग भी कराता है। हाँ
ट्रैक
अच्छा ना, तेरा हेल्थ क्या, तेरा हेल्थ का कितना फिक्र है देख मुझे यार।
<laughs> तो वही वही घर वालों ने किसी ने तो कुछ खिलाया है क्या? तो
<laughs>
इसको लेके जाओ, ट्रैकिंग कराओ।
हमको इतना चलवाता है। <laughs> खिलाओ और ट्रैकिंग कराओ, मजा आ गया। Super, great fun, excellent night. हमने बहुत धमाल किया है, म्यूजिक, डांस, सब कुछ, एब्सोल्युटली ग्रेट फन, मजा आ गया।
और तूने तो गाना भी गा लिया।
<laughs>
<laughs>
राइड का बहुत मजा आया और राइड करने का एक चांस वो भी मिला हिल में राइडिंग करने का। तो हिल राइडिंग करने का इतना मजा आता है कि आपको बोल नहीं सकता, बस आप चला के देखिए एक बार उसमें।